I've been zoning, I've been zoning.
हे हेलो गाइस, तो कैसे हो सब लोग। तो गाइस आज के वीडियो में हम लोग गाइस लास्ट जोन के टिप्स एंड ट्रिक्स देंगे कि आप लास्ट जोन के अंदर कैसे सर्वाइव करके, कैसे फाइट करके आप बोइया निकाल सकते हैं। क्योंकि काफ़ी सारे बंदे बोलते हैं हम लोग लास्ट जोन तक तो पहुंच जाते हैं एंड उसके बाद जाके हम लोग मर जाते हैं। तो गाइस आप लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखो। अगर आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते हो तो आपका लास्ट जोन का नॉलेज बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और लास्ट जोन के अंदर जाने के बाद आप बोइया निकाल लोगे। सो गाइस वीडियो को पूरा एंड तक देखो। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर प्रेस कर दो। हम लोग ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स का वीडियोस लाते रहते हैं। एंड गाइस इस वीडियो का लाइक एम रख रहे हैं थर्टी एट के लाइक। उम्मीद है आप लोग अड़तीस हज़ार लाइक एम कंप्लीट कर दोगे। एंड गाइस एक दोस्त के साथ शेयर भी कर देना ताकि हमारा चैनल डाउन ना हो जाए। And guys please like aim complete कर देना गाइस। सो बढ़ते हैं हमारा फर्स्ट टिप्स की। सो हमारा जो फर्स्ट टिप्स है वो है गाइस लास्ट जोन का जोन प्रिडिक्शन। तो देखो गाइस जोन प्रिडिक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड गाइस ये जो टिप्स एंड ट्रिक्स देने वाला गाइस ये सारे tips and tricks solo, duo, squad तीनों में काम करेगा गाइस, ठीक है। तो देखो लास्ट जोन के अंदर आने के बाद आप लोग सोच नहीं पाते कि आपको जोन के अंदर आके जाना किधर है, ठीक है। तो मैं बता दूं आपको कहाँ पे जाना है। जैसे कि देखो यहाँ पे ज़्यादा छोटा नहीं हुआ है अभी जोन, तो आपको जोन प्रिडिक्ट कैसे करना मैं बताता हूँ गाइस। एंड आपको क्या करना मैं बताता हूँ, ठीक है। जैसे देखो यहाँ पे मेरे को इतना ज़्यादा डैमेज दे दिया, तो मैं अगर यहाँ पे मिडिल पे घुस जाता जोन के तो मेरे को गाइस ये बंदा पीछे से भी मार सकता था एंड मेरे को चारों तरफ से भी मार सकता था। देखो जैसे उधर भी बंदा है, तो मेरे को करना क्या है, एकदम जोन के कोने पकड़ के बैठना है, यानी कि जोन के बिल्कुल मिडिल पे नहीं घुस जाना। जितना भी छोटा क्यों ना जोन हो जाए, आपको जोन के कभी भी मिडिल पे नहीं घुसना, क्योंकि जोन के मिडिल पे अगर घुसोगे ना तो आपको गाइस चारों तरफ से मार पड़ेगा, मतलब आपको सैंडविच बना दिया जाएगा। तो आपको ऐसा कवर ढूंढना है जहां पे आपका एक साइड कवर हो जाए, यानी कि गाइस जैसे देखो यहाँ पे मैं पत्थर पे बैठा हूं तो मेरे को आगे से कोई मार नहीं सकता, क्योंकि आगे मेरा पूरा के पूरा पत्थर का कवर है, ठीक है। तो मैं गाइस पीछे के साइड पे देखूंगा, मतलब चारों तरफ ध्यान तो आपको रखना पड़ेगा कौन कहाँ पे है, ठीक है। तो अभी मैं पीछे के साइड पे देखूंगा। जैसे देखो यहाँ पे जोन बन चुका है पहले ही, बट मैं पहले से जोन पे जाऊंगा तो मेरे को गाइस आगे से भी मारेगा और पीछे अगर कोई हुआ तो पीछे से भी मारेगा। तो आपको क्या करना है, पीछे से पूरा क्लियर करते हुए आना है। जैसे देखो यहाँ पे एक बंदा था, अगर मैं जोन के अंदर चला जाता तो ये बंदा ऑफकोर्स मेरे को मारता गाइस पीछे से, मतलब थोड़ा बहुत डैमेज ये पीछे वाला भी देता और सामने अगर कोई बंदा होता तो मेरा खेल वहीं पे खत्म हो जाता, क्योंकि चारों तरफ आप संभाल नहीं पाओगे एक साथ गाइस, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको पीछे की तरफ पूरा क्लियर करते हुए आना है एंड जोन के बिल्कुल मिडिल पे नहीं घुसना, एकदम कोने पकड़ के बैठ जाना। जैसे देखो यहाँ पे मैं लास्ट जोन तक आ चुका हूँ एंड अभी मैं ये पेड़ पे चला जाऊंगा, क्योंकि अभी देखो पीछे के साइड पे मैं ध्यान रख रहा हूँ कि वो ग्लूवल के पीछे तो नहीं है, वो ग्लूवल के पीछे नहीं है, मतलब मेरा पीछे का रास्ता पूरा क्लियर है, तो मेरे को पीछे से कोई डैमेज नहीं देगा।
एंड
एंड अभी मैं देखो यहाँ पे आके कवर में बैठ गया। सो अभी मैं गाइज एकदम बोया के करीब आ चुका हूँ, बट यहाँ पे भी गलती नहीं करना। तो अभी बढ़ते हैं हमारा सेकंड टिप्स की ओर। तो हमारा जो सेकंड टिप्स है वो है गाइज आपको गाइज ऑलवेज सोलो में या फिर डुओ में या स्क्वाड में फायदा लेने की सोचना है, मतलब आपको थर्ड पार्टी करने का सोचना है गाइज, ठीक है। एंड अभी देखो मेरा पीछे के साइड पे कोई नहीं है, जो दो बंदे हैं वो नीचे है गाइज, ठीक है। तो अभी मैं क्या करूंगा, इन दोनों को लड़ने दूंगा एंड जैसे ही मेरे को मौका मिलेगा वैसे ही मैं फायर करके इनका किल भी उठा लूंगा गाइस, ठीक है। जैसे देखो ये दोनों को जैसे ही मौका मिला मेरे को वैसे ही मैं दोनों को फिनिश करके किल उठा लिया गाइस, ठीक है।
तो इस तरह से जो है आपको थर्ड पार्टी करना है।
और
सबसे ज़रूरी बात, अगर बहुत ज़्यादा बंदे हैं, मतलब 9-10 बंदे हैं लास्ट जोन के अंदर, तब आपको थर्ड पार्टी करना नहीं है, आपको बस कवर में छुप के बैठ जाना है गाइस, ठीक है। उसके अलावा अगर 3 से 4 बंदे हैं तो आप थर्ड पार्टी कर सकते हो, बट पीछे के साइड पे आप लोग ध्यान रखना कि पीछे के साइड पे कोई होना नहीं चाहिए। जैसे मैंने फर्स्ट टिप्स में बताया वैसा करना है आपको गाइस, ठीक है। जैसे देखो यहाँ पे मैंने किया क्या है, इस तरह से जो है थर्ड पार्टी किया जाता है। जैसे देखो यहाँ पे नीचे दो बंदे थे, जब तक ये दो बंदे आपस में फाइट नहीं लेते तब तक मैं इन दोनों पे फायर नहीं करूंगा। अगर आप फायर करते तो जो दूसरा बंदा था वो आपसे फाइट ले लेता एंड तीसरा जो बंदा था वो आप दोनों को मार के वो बोइया ले लेता गाइस, ठीक है। तो इस तरह से जो है थर्ड पार्टी किया जाता है, आपको फाइट नहीं करना अगर वो तीनों बंदे शांत बैठा है तो। जब तक वो फाइट नहीं करता तब तक आपको फायर नहीं करना। जैसे ही वो लोग आपस में फाइट लेगा वैसे आप लोगों को थोड़ा थोड़ा फायर करना है एंड दोनों का किल उठा के बोइया ले लेना है। सो ये बढ़ता हमारा थर्ड टिप्स की ओर। तो हमारा जो थर्ड टिप्स है वो है guys car and summon air drop. So guys देखो यहाँ पे स्ट्रेटजी लगाना है आपको, मतलब जो कार है ना गाइस वो आपको लास्ट जोन पे बहुत ज़्यादा फायदा देता है गाइस। मतलब अगर आपको तुरंत उतरते ही कार मिल जाता है तो आप कार लो एंड धीरे धीरे जोन के साथ साथ आगे बढ़ो। जो कार होगा गाइस वो आपको लास्ट जोन पे बहुत ज़्यादा फायदा देगा। अगर खुला जगह पे जोन बन जाता है तो आपका जो कार है वो आपको एक परमानेंट कवर देगा एंड परमानेंट कवर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। मतलब देखो सामने वाला कितने सारे ग्लू वॉल लगा रहा है बट मेरे पास परमानेंट कवर है, तो मेरा अगर कार फोर भी देगा ना तो भी मेरे को एक कवर मिल जाएगा।
एंड
अगर मैं सामने वाले का ग्लूवल तोड़ दूंगा तो उसके पास परमानेंट कवर नहीं रहेगा। तो permanent cover guys last zone के अंदर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। एंड उसी के साथ साथ अगर आपके पास समन एयर ड्रॉप है तो समन एयर ड्रॉप लेके जा सकते हो लास्ट जोन के लिए, क्योंकि समन एयर ड्रॉप अगर आप लास्ट जोन पे मंगाओगे तो अच्छा खासा सामान भी मिल जाएगा, उसी के साथ साथ कवर भी मिल जाएगा गाइस, ठीक है। बट कार अगर आपको उतरते ही मिलता है गाइस तो कार जरूर उठाओ एंड जोन के साथ साथ कार को भी सर्वाइव करवाओ। लास्ट जोन पे आपका बहुत ज्यादा फायदा आने वाला है कार से गाइस, ठीक है। तो कार जरूर यूज करना गाइस लास्ट जोन के अंदर अगर आपको मिलता है तो। सो ये बढ़ता हमारा फोर्थ टिप्स की ओर। तो हमारा जो 4 नंबर टिप्स है वो है गाइस ग्रेनेड। अभी मेरे को पता है कि काफी सारे बंदे जो है ग्रेनेड का यूज नहीं करता एंड ग्रेनेड लेता ही नहीं है काफी सारे बंदे। बट गाइस अगर आप बोइया लेना चाहते हो स्ट्रेटेजी के साथ तो आपको ग्रेनेड रखना है अपने पास। लास्ट जोन के अंदर ग्रेनेड जो है वो आपका बहुत ज्यादा फायदा देने वाला है, क्योंकि जैसे देखो यहाँ पे बंदा था, जैसे ही मैंने यहाँ पे 2 ग्रेनेड किया वैसे ही उसको कवर के अंदर से बाहर आना पड़ा। तो लास्ट जोन पे सब लोग जो है ग्लूवल का कवर बना लेता है, तो ग्लूवल के पीछे अगर आप 2 ग्रेनेड डाल देते हो ना तो उस बंदे को जो है उधर से तुरंत छोड़ना पड़ेगा, मतलब कवर तो छोड़ना पड़ेगा ही पड़ेगा, ठीक है। तो ग्रेनेड को आपको लास्ट जोन के अंदर यूज करना है, ग्रेनेड को आपको बचा के रखना है अगर आप बोया लेना चाहते हो तो, क्योंकि ग्रेनेड एक ग्रेनेड 4 बंदे को मार सकता है, ठीक है ना। तो ग्रेनेड को आपको बचा के रखना है एंड लास्ट जोन पे सही टाइम पे आपको फायदा लेना है। मतलब जो ग्लूवल के पीछे होगा या फिर घर के पीछे होगा उसके ऊपर कुक करके फेंकना है, या फिर आप ग्रेनेड से ऐसे ही मार सकते हो। जैसे देखो यहाँ पे भी बंदा था, हम दोनों ने मिलकर इतना ज्यादा ग्रेनेड किया कि यहाँ पे जो बंदा था इसको या तो कवर छोड़ना था या फिर ग्रेनेड से ही मरना था। जैसे देखो यहाँ पे ग्रेनेड से ही हम लोगों ने बोइया ले लिया। सो ग्रेनेड को आपको लास्ट जोन पे यूज करना है। सो ये बढ़ते हैं हमारा 5 टिप्स की होता है। जो 5 नंबर टिप्स है वो है गाइस कभी भी आपको अपना पोजीशन रिवील नहीं। ये मैं सोलो एंड डुओ के लिए बोल रहा हूँ, क्योंकि देखो अगर आप पोजीशन रिवील कर देते हो ना तो जितने भी बंदे हैं जितने भी बंदे हैं आपके आसपास सारे के सारे आपके साइड पे एम करके रखेंगे एंड आप जैसे ही निकलोगे आपको जोन के अंदर भी नहीं जाने देंगे, उसी के साथ साथ आप वहीं पे खत्म हो सकते हो।
एंड करना।
तो आपको कभी भी अपना पोजीशन को रिवील करना नहीं है। जैसे देखो यहाँ पे बंदे ने जो है ग्रेनेड तो किया, बट इसको मेरे पोजीशन पता नहीं है, ठीक है। इस बंदे को लग रहा है कि मैं ऊपर हूँ, बट गाइज मैं ऊपर नहीं हूँ, मैं नीचे था गाइज, ठीक है। तो आपको अपना पोजीशन दिखाना नहीं है, आपको एनिमी को हमेशा धप्पा देके मारना है, ठीक है। धोखा से मारोगे तो आप इजीली जो है एनिमी को मार सकते हो गाइज, ठीक है। जैसे देखो ये बंदा ऊपर गया सीधा, मैंने इसको पीछे से पूरा स्प्रे करके मार दिया गाइज, ठीक है। तो इसी तरह से आप अगर लास्ट जोन के अंदर आपका पोजीशन रिवील कर देते हो तो सारे बंदे जितने भी बंदे होंगे आस आसपास आपके, सबका नजर आप पे होगा और आप जोन के अंदर भी नहीं जा पाओगे। एंड उसी के साथ साथ जैसे ही निकलोगे चारों तरफ से पड़ना स्टार्ट हो जाएगा। तो अपना पोजीशन कभी भी रिवील मत करो, लास्ट जोन के अंदर हो या फिर किसी भी जोन के अंदर होगा, ठीक है। एंड उसी के साथ साथ अगर आप जोन के बाहर हो तो कभी भी जोन के अंदर वाले को डैमेज मत दो पीछे से, क्योंकि फायर करोगे तो आपको जोन के अंदर आने नहीं देगा एंड आपको जोन से भी डैमेज पड़ेगा एंड सामने वाला भी डैमेज देगा तो आप मर जाओगे गाइस, ठीक है। बस यही पांच टिप्स आप फॉलो करो, आप लास्ट जोन के अंदर इजीली सर्वाइव करके बोइया निकाल सकते हो गाइस, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के बाय गाइस।